नमस्कार दोस्तों, आप लोग का फिर से एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, अगर आप Kisan Credit Card के लिए अप्लाई करना है तो दोस्तों उसके लिए एक नया अपडेट आया है। क्या अपडेट है दोस्तों, तो इस वीडियो में देखते रहिएगा और हमारी बातों को सुनते रहिएगा, क्योंकि इसमें जनवरी में नया अपडेट आया है और आपको बताते हैं कि यह अब यह कैसे बनेगा और इसके लिए ज़रूरी दस्तावेज क्या लगेंगी। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, क्योंकि हम इसमें यही बताने वाले हैं, आपको यही जानकारी देने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा और आप इस चैनल पर पहली बार आकर इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए अब आपको बताते हैं कि Kisan Credit Card जो जनवरी में अपडेट हुआ है, जनवरी 2022 में क्या अपडेट हुआ। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Kisan Credit Card योजना जनवरी 2022 में क्या अपडेट हुआ है। तो हम आपको बता दें कि Kisan Credit Card को अब प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से जोड़ दिया गया है। किसान kcc में चार फीसदी यानी चार परसेंट ब्याज दर पर तीन लाख रुपए तक का कर्ज ले सकते हैं। और दोस्तों देखिए, प्रधानमंत्री किसान लाभार्थियों के लिए kcc के लिए आवेदन करना भी आसान हो गया है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि इसके अलावा Kisan Credit Card की मदद से किसानों को बैंकों द्वारा दिए जाने वाला नियमित लोन की उच्च ब्याज दरों से छूट दी जाती है, क्योंकि kcc के लिए ब्याज दर दो प्रतिशत से कम और औसत चार प्रतिशत से शुरू होती है। इस योजना की सहायता से किसान अपनी फसल की कटाई की अवधि के आधार पर अपना ऋण चुका सकता है, जिसके लिए वह ऋण लिया था। अब आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आठ अक्टूबर को अनुसूचित किया है कि संतृप्त ड्राइव के माध्यम से लगभग ढाई करोड़ किसानों को दो दशमलव छः दो लाख करोड़ रुपए की क्रेडिट सीमा के साथ Kisan Credit Card प्रदान किया गया है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 14 मई को Kisan Credit Card के माध्यम से ढाई करोड़ किसानों को दो लाख करोड़ रुपए की रियायती देने के लिए घोषणा की, जिसमें मछुआरों और पशुपालन किसानों को भी शामिल किया जाएगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि kcc यानी Kisan Credit Card लोन लेने के लिए कौन-कौन सी दस्तावेज लगती है, क्या आवश्यकता होती है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए पहले। तो दोस्तों हमको बता दें कि एक आवेदन पत्र होता है, वो आवेदन पत्र कहाँ से डाउनलोड करना है वो अभी बताएंगे। और आपको बताएंगे कि दोस्तों कि इसके साथ एक पहचान प्रमाण पत्र लगता है, जैसे कि आप वोटर आईडी लगा सकते हैं या पैन कार्ड लगा सकते हैं या एक पासपोर्ट लगा सकते हैं या आधार कार्ड लगा सकते हैं या आप ड्राइविंग लाइसेंस लगा सकते हैं। और दोस्तों देखिए उसके साथ एक एड्रेस प्रूफ होता है, जैसा कि अभी बताए हैं एड्रेस प्रूफ में यही डॉक्यूमेंट लगा सकते हैं, जैसे कि voter ID, Aadhaar card, passport, driving licence, ये सब लगा सकते हैं एड्रेस प्रूफ के तौर पर भी। और एक भूमि जो दस्तावेज जो होती है, जैसे कि हम आपको बता दें कि आपकी खतौनी होती है, वो आप लगा सकते हैं।
तो दोस्तों देखिए, ये तो हुआ डॉक्यूमेंट, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। अब आपको बताते हैं कि Kisan Credit Card के लिए कौन आवेदन कर सकता है। तो दोस्तों हमको बता दें कि जो खेती से जुड़ा है, जो किसान है, वो Kisan Credit Card का योजना का लाभ उठा सकता है। इसमें 18 वर्ष से लेकर 75 वर्ष आपकी उम्र होना चाहिए। और दोस्तों देखिए, अगर आपकी 60 वर्ष से उम्र ज़्यादा है तो आपके साथ एक सह आवेदक को होना अनिवार्य है दोस्तों। तो दोस्तों आपको बताते हैं कि Kisan Credit Card के लिए कोई कैसे आवेदन कर सकता है। तो हम बता दें दोस्तों कि इस Kisan Credit Card योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदक को सबसे पहले अपनी पसंद के बैंक की वेबसाइटों पर जाना होगा, जो भारतीय स्टेट बैंक या एक्सिस बैंक या इंडियन ओवरसीज बैंक या बैंक ऑफ इंडिया या H D F C bank जैसे समान बहुत से बैंक है दोस्तों, यह ऑफर करता है। और डाउनलोड करने के लिए आवेदन प्रिंट करना पड़ेगा। Kisan Credit Card होता है उसके लिए इस फॉर्म को डाउनलोड करना पड़ेगा। और यह जो फॉर्म है अंग्रेजी और हिंदी में वाणिज्य बैंकों वेबसाइटों के kcc स्कीम अनुभाग पर उपलब्ध होगा। दोस्तों देखिए, इस फॉर्म को आपको डाउनलोड करने के बाद या आप जन सेवा केंद्र पर जाएंगे, वहां से आप बताएंगे कि हमें Kisan Credit Card के लिए आवेदन पत्र को डाउनलोड करना है, आप मुझे डाउनलोड करके दे दीजिए, प्रिंट करके दे दीजिए, तो वो जाएंगे जन सेवा केंद्र पर आपको दे देंगे। और आपको वो फार्म को लेकर जो मैं दस्तावेज बताया हूँ, क्या करना पड़ेगा कि जैसे जैसे उसमें सारा दिया होगा क्या हमें भरना है, जैसे किसान आसानी से Kisan Credit Card के लिए आवेदन कर सकता है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि ये सब करने के बाद अब आपको जाना पड़ेगा उसी बैंक में जिस बैंक से आप फार्म को डाउनलोड किए थे, जिस वेबसाइट पर जाकर, और वहाँ पर जाकर देना है उस फार्म को और आपको बताना है कि हमें Kisan Credit Card की फॉर्म अप्लाई करना है। तो दोस्तों जैसे आप बैंक में जाते हैं तो वो सब आपको बताएंगे कि अब क्या करना है हमें। तो दोस्तों देखिए, ये सब करने के बाद जैसा कि जो जो दस्तावेज लगता है वो सारा हम मैं बता दिया हूँ कि आपको क्या क्या लगता है और कैसे सब करना है। तो दोस्तों हमारी ये छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे और हम आपको हमेशा अपडेट करते रहेंगे। दोस्तों चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।